Good evening student. In this video we will start from question number 8 of exercise 6.1. 1 to 7 question we have already done in last video. So <clears throat> in this video we will start from question number 8. Now what is question number 8? और बच्चों जो 6.1 एक्सरसाइज है ना, इसकी फुल जो पीडीएफ है सारे क्वेश्चन वो, ठीक है, पीडीएफ मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया उसका लिंक, तो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो तुम, ठीक है। तो जिसको भी मतलब वो सोल्यूशन देखने हैं ना, अगर बाद में भी जैसी ज़रूरत पड़ती है फिर नोटबुक बनाते हो तो उसमें से देख सकते हो, कोई क्वेश्चन अगर डाउट रहता है फिर भी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट देखो, a certain sum of money is divided in into three parts in ratio five ratio seven ratio nine. If total sum of money is six sixty three hundred, find each part. मतलब जैसे पिछला क्वेश्चन था ना, फोर्टीन हंड्रेड को डिवाइड करा था हमने जो Ratio इसका बना के, ठीक है, उसमें डिवाइड करा, वैसे ही अब सिक्सटी थ्री हंड्रेड को डिवाइड करना है five ratio seven ratio nine में, ठीक है। तो देखो टोटल मनी कितनी होगी, सिक्सटी थ्री हंड्रेड, ठीक है, इसको डिवाइड करना है। <clears throat> Ratio क्या दे रखा है, five ratio seven ratio nine, ठीक है। तो उसके बाद क्या निकालते हैं हम, सम ऑफ Ratio, ठीक है। ये सेकंड मेथड से करवा रहा हूँ, जो पहला मेथड करवाया था ना मैंने, क्या करवाया था, let the numbers are five x seven x nine x, उसके बाद तीनों को प्लस करके इक्वल टू में सिक्सटी थ्री हंड्रेड। वैसे भी कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो। तो सम ऑफ Ratio क्या हो गया, five plus seven plus nine कितना हो गया, ट्वेंटी वन, ठीक है। अब देखो फर्स्ट पार्ट निकालते हैं यहाँ से डायरेक्ट, तो फर्स्ट पार्ट किसके इक्वल होगा, क्या देखना है तुम्हें, फर्स्ट पार्ट का Ratio जो है फाइव था, तो फाइव डिवाइड में क्या आएगा, सम ऑफ Ratio ट्वेंटी वन, और मल्टीप्लाई में क्या करना है, जो भी डिवाइड करना है हमने, ठीक है। तो ट्वेंटी वन की टेबल में आता है सिक्सटी थ्री, तो ट्वेंटी वन वन जा ट्वेंटी वन थ्री जा, तो ये हो गया थ्री हंड्रेड। तो five multiply by three hundred कितना हो गया, फिफ्टीन हंड्रेड। तो फर्स्ट पार्ट में कितना हो गया, फिफ्टीन हंड्रेड। अब सेकंड पार्ट देखो, ठीक है। अब देखो सेकंड पार्ट में हमें क्या करना है बच्चे, ये दोनों टर्म तो हमें ऐसी ही लिखनी थी, यहाँ पे कितना होगा, फाइव की जगह पे अब सेवन सेवन, अब मल्टीप्लाई। अब देखो फर्स्ट पार्ट में हमने इसको कट करके कितना लेके आए थे, थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड से ही मल्टीप्लाई कर दो इसको, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ठीक है। अब थर्ड पार्ट, तो थर्ड पार्ट में कितना होगा, देखो थर्ड Ratio कितना है, नाइन, तो nine multiply by three hundred twenty seven hundred, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर एट।
अब क्वेश्चन नंबर नाइन देखो, divide one zero eight bottles of juice between A and B in ratio one ratio five ratio one by five ratio one by seven, मतलब Ratio ऑफ फ्रैक्शन में दे रखे हैं तो उसको थोड़ा सा वो करना पड़ेगा। देखो टोटल बोटल्स कितनी दे रखी हैं, तो total number of bottles one zero eight. अब Ratio जो दे रखा है वो क्या दे रखा है, one by five ratio one by seven. अब इसको क्या करना है, देखो सिंप्लीफाई कर सकते हो पहले इस Ratio को। क्या बताया था कैसे सिंप्लीफाई करना है, जैसे ये था ना one by five ratio one by seven, तो तुम इसको सिंपली ऐसे कर लो, क्रॉस में मल्टीप्लाई, वन को सेवन से मल्टीप्लाई कर दो सेवन, और फाइव को वन से कर दो फाइव, तो Ratio क्या आ गया तुम्हारा सेवन Ratio फाइव। जो फर्स्ट वाला है वो सेवन, सेकंड वाला कौन सा फाइव। अब पिछले क्वेश्चन की तरह देखो, अब सम ऑफ Ratio निकालोगे तो सम कितना आ गया इनका, सेवन प्लस फाइव कितना ट्वेल्व। अब निकाल दो ए का, ठीक है, तो ए के हिस्से में कितनी बोतल आएंगी देखो, तो ए का Ratio कितना था सेवन, तो सेवन डिवाइड में कितना होगा सम ऑफ Ratio डिवाइड जितनी बोतल डिवाइड करनी थी वन जीरो एट, तो ट्वेल्व के टेबल में आता ना ही नाइन, तो सेवन मल्टीप्लाई बाई नाइन कितना हो गया सिक्सटी थ्री बोतल। तो सिक्सटी थ्री बोटल्स किसको मिलेंगी, ए को। अब बी को देखो कितनी मिलेंगी फिर, तो बी को कितनी मिलेंगी, बी को मिलेंगी, बी का Ratio कितना था फाइव, तो फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, अब इनको कैंसिल करके कितना था नाइन, तो नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव बोतल से मिलेंगी किसको, बी को, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर टेन, तो टेंथ क्वेश्चन देखो एक बार क्या है, this side of quadrilateral are in ratio. अब साइड कितनी होती है क्वाड्रिलेटरल में, फोर साइड, तो फोर साइड है तो उनका Ratio देगा one ratio two ratio three ratio four. If it's perimeter, perimeter क्या होता है, चारों साइड का सम, तो perimeter is four forty centimetre. Find the length of each side, तो सारी साइड निकालनी है। देखो अब क्या दे रखा है, तो जो पेरीमीटर है ना इसका मतलब ये समझ लो कि सम दे रखा है चारों साइड का फोर्टी सेंटीमीटर, ठीक है। तो Ratio क्या दे रखा है, one ratio two ratio three ratio four. तो कैसे निकालते हैं, सम ऑफ Ratio निकालते हैं, कितना हो गया? One plus two plus three plus four, कितना हो गया? टेन। ठीक है, तो फर्स्ट साइड देखो अब क्या निकालोगे, लेंथ ऑफ फर्स्ट साइड। तो फर्स्ट साइड का Ratio देख लो कितना हो गया। तो फर्स्ट साइड का Ratio कितना था? वन। तो वन के डिवाइड में क्या आएगा? सम ऑफ Ratio, और मल्टीप्लाई में जो भी डिवाइड करना फोर्टी, जो टोटल था ना, ठीक है, फोर्टी हो गया ना सबका सम, तो फोर सेंटीमीटर। फिर सेकंड साइड आएगी देखो, तो सेकंड साइड में क्या करना है, Ratio कितना है सेकंड का? टू, और मल्टीप्लाई किससे कर दोगे? ये फोर से, ठीक है, कितना हो गया? एट सेंटीमीटर। ठीक है, फिर थर्ड देखो, थर्ड साइड में देखो कितना आएगा, फोर, थ्री था तो थ्री मल्टीप्लाई बाय फोर कितना हो गया? ट्वेल्व सेंटीमीटर। और जो फोर्थ साइड बची थी, फोर्थ भी देख लो इसी में, यहाँ पे कर देता हूँ फोर्थ साइड। तो फोर्थ साइड कितनी आएगी देखो, फोर्थ का Ratio कितना था? फोर, और मल्टीप्लाई में क्या करोगे, यहाँ से कैंसिल करके फोर आया था, तो फोर फोर जा सिक्सटीन सेंटीमीटर। ठीक है, तो सिक्सटीन सेंटीमीटर फोर्थ साइड होगी, फोर एट ट्वेल्व और सिक्सटीन, ये होगी लेंथ ऑफ साइड। अब देखो बच्चों question number eleven, last question of this exercise. A B C invested fourteen fourteen thousand, twenty one thousand, twenty eight thousand respectively. इसका मतलब क्या होता है रिस्पेक्टिवली का, कि जो पहले आए ना उसने पहले, उसकी टर्म कौन सी है, पहले वाली। तो ए ने फोर्टीन थाउजेंड, बी ने ट्वेंटी वन थाउजेंड और सी ने ट्वेंटी एट थाउजेंड इतना इन्वेस्ट करें to start a business. In the first month they made a profit of thirty nine, thirty nine thousand six ninety, six hundred ninety. They decided to share the profit in the ratio of their investment. अब इस क्वेश्चन में देखो Ratio नहीं दिया उसने, लेकिन उसने क्या बोला है कि जो Ratio होगा ना, किस Ratio में डिवाइड करेंगे वो प्रॉफिट को, जिस Ratio में उन्होंने इन्वेस्ट करा था। ठीक है, तो इन्वेस्टमेंट कितनी थी उनकी देखो, investment of A fourteen thousand, B की कितनी थी ट्वेंटी वन थाउजेंड, सी की कितनी थी ट्वेंटी एट थाउजेंड। ठीक है, तो यहाँ से तो Ratio निकाल दो पहले, ठीक है, तो पहले Ratio ही निकाल दो इसका। तो Ratio कितना आएगा, मतलब A ratio B ratio C कैसे निकालते हैं, ये हो गया fourteen thousand ratio twenty one twenty eight thousand. ठीक, तो three zero three zero three zero cancel कर सकते हो ऐसे। अब तीनों Ratio को ऐसे भी डिवाइड कर सकते हो तुम, जैसे सेवन से तीनों अगर डिवाइड होते हैं ना तो कैंसिल कर दो, अगर दो होते हैं तब नहीं करना है, तीनों के तीन अगर होते हैं ना किसी भी सेम नॉन जीरो नंबर से तो डिवाइड कर सकते हो। सेवन से होते हैं तो सेवन टू जा, सेवन थ्री जा, सेवन फोर जा। तो Ratio कितना है अब, two ratio three ratio four. तो उसने बोला है जो प्रॉफिट आया प्रॉफिट को डिवाइड करना है इस Ratio में, तो प्रॉफिट कितना था thirty nine thousand six hundred ninety. तो इसको तुम्हें डिवाइड करना है इस Ratio में। अब ऊपर वाले को भूल जाओ बिल्कुल, ये तो हो गया सम, ठीक है, और उसको इस Ratio में डिवाइड करना है। जैसे पिछले क्वेश्चन कर रहे थे तो कैसे निकालते हो अब सम ऑफ Ratio, कैसे, two plus three plus four nine.